जी CFAP 6 आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर नंबर हमारा 23। आज के लेक्चर में हम दो स्टैंडर्ड्स कवर करेंगे वन बाय वन। पहले हम कवर करेंगे ISA 320 और फिर इसके बाद हम कवर करेंगे ISA 450। ये दोनों ISA इंटर रिलेटेड है। कैसे इंटर रिलेटेड है ये लेक्चर के दौरान मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा मैं। पहले हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ISA 320 materiality. Materiality देखिए, हमने पढ़ा ISA 700 में भी ये स्टडी किया कि ऑडिटर की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये होती है कि ऑडिटर ने रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करनी है whether financial statements are free from material misstatement. यानी ऑडिटर ने अपनी तसल्ली करनी है रीजनेबल एश्योरेंस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कोई मटेरियल मिसस्टेटमेंट नहीं है। इसका मतलब है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मिसस्टेटमेंट बहुत सी होंगी। ऑडिटर ने ये नहीं देखना कि सारी की सारी मिसस्टेटमेंट करेक्ट हो जाएं, सारी की सारी मिसस्टेटमेंट्स आइडेंटिफाई हो जाए। 700 क्या कहता है, जिम्मेदारी क्या है कि मटेरियल मिसस्टेटमेंट कोई ना हो। इसका मतलब ये है ऑडिटर को अपनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए ये बड़ा क्लियर कट पता होना चाहिए कि कौन सी मिसस्टेटमेंट मटेरियल है, कौन सी मटेरियल नहीं है। इसलिए कि उसने मटेरियल मिसस्टेटमेंट को इंश्योर करना है कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ना हो। हाँ, इमटीरियल अगर हो रह भी जाती है तो कोई मसला नहीं, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल हो जाती है। तो इसीलिए कहा जाता है मटीरियलिटी जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। मटीरियलिटी और रिस्क, इन दोनों के बारे में कहा जाता है ये ड्राइविंग फोर्सेज ऑफ ऑडिट है। इसीलिए एज ऑडिटर हमारे लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है कि मटीरियलिटी क्या है, कैसे डिसाइड होती है। इसका एक रूल ऑफ थंब मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ, आपको याद होगा ISA 705 में हमने एक कंसेप्ट पढ़ा था कि एग्जामिनेशन क्वेश्चन में हम कैसे डिसाइड करेंगे कि कौन सी मिसस्टेटमेंट मटेरियल है या नहीं है इम्पैक्ट ऑन रिपोर्ट के लिए। ठीक है, तो वो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए आपको टिप्स बताई थी। अब हम डिटेल में स्टैंडर्ड्स पढ़ेंगे कि स्टैंडर्ड्स क्या सिखाता है और उसमें वो कंसेप्ट्स भी कवर हो रहे होंगे जो हमने ISA 705 में उसके रिपोर्टिंग के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए यूज़ किए थे। तो सबसे पहले हमने हमारा फोकस के आज का सारा लेक्चर ISA 320 भी और 450 भी, ये दोनों एक ही कंसेप्ट के इर्द गिर्द घूमते हैं और वो कंसेप्ट क्या है? मटीरियलिटी। मटीरियलिटी सबसे पहले सीखते हैं मटीरियलिटी की डेफिनेशन। डेफिनेशन क्या है? स्टैंडर्ड ISA 320 स्टार्ट होता है, पहली बात ये करता है कि क्या चीज़ मटीरियल है, ये आपका फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क बता रहा होता है। जैसे अगर आप IFRS देखें तो उसमें मुझे याद नहीं है, लेकिन किसी स्टैंडर्ड में वो बताता है मटीरियलिटी किसे कहते हैं। शायद IS 1 है या क्या, ये मुझे याद नहीं, कंट्रोल एफ करेंगे स्टैंडर्ड में तो आपको मिल जाएगा। Normally applicable financial reporting framework में लिखा होता है कि क्या चीज़ मटीरियल है क्या नहीं।
अगर एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क में नहीं लिखा हुआ कुछ तो फिर स्टैंडर्ड अगली डेफिनेशन बता रहा है। और ये हम आईएफआरएस में और इस आईएसए में जो डेफिनेशन है वो तकरीबन एक जैसी है। जैसे आपको याद होगा इससे पहले रिलेटेड पार्टी के कंसेप्ट में भी हमने पढ़ा था कि रिलेटेड पार्टी की डेफिनेशन कौन सी होगी जो फ्रेमवर्क ने बताई होगी, लेकिन अगर फ्रेमवर्क ने कोई नहीं बताई तो स्टैंडर्ड कहता है ये वाली डेफिनेशन अप्लाई करो। उसी तरह मटीरियलिटी की डेफिनेशन क्या है, अब सुनिए क्या डेफिनेशन बता रहा है। कहता है जो मिसस्टेटमेंट्स हैं या इवन स्कोप लिमिटेशन में भी ये कंसेप्ट अप्लाई होता है, जो मिसस्टेटमेंट्स हैं ये मटीरियल होंगी। Items are considered material, misstatements are considered material if they individually or in aggregate could reasonably be expected to influence the decision of economic decision of users taken on the basis of financial statements. और फिर कहता है materiality depends on size as well as nature. यानी क्या चीज मटीरियल है, हमने ये देखना है कि फाइनेंशियल मटेरियल मिसस्टेटमेंट तो क्या चीज मटीरियल, कहता है हर वो चीज मटीरियल है जो यूजर्स के इकोनॉमिक डिसीजन को इफेक्ट करे। बताइए फाइनेंशियल स्टेटमेंट के सबसे बड़े यूजर्स कौन है? शेयर होल्डर्स या इन्वेस्टर्स जिन्होंने शेयर्स खरीदने हैं। और उनका इकोनॉमिक डिसीजन क्या होता है? शेयर को बाय करना, सेल करना, होल्ड करना, ये इकोनॉमिक डिसीजन है उनके। तो आइटम्स आर कंसीडर्ड, यानी वो मटीरियलिटी की डेफिनेशन में कह रहा है जाओ यूजर्स को देखो, इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट के यूजर्स कौन से हैं और उनके लिए जो चीज अहम होगी, जो चीज उनके डिसीजन को चेंज कर रही होगी, हर वो चीज मटीरियल है। यहाँ पे नोट कीजिए, उसने कोई फार्मूला नहीं बताया, उसने असूल बताया कि हर वो चीज जो यूजर्स के डिसीजन को चेंज करेगी वो मटीरियल होगी। आगे इसकी एप्लीकेशन में फार्मूला आएगा, लेकिन बेसिक रूल जहन में रखिएगा। उसने कहा कि अच्छा, इस डेफिनेशन में जो सबसे अहम चीजें हैं, खास तौर पे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, खास तौर पे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो सबसे अहम चीजें हैं वो ये है कि वो कहता है आपने मटीरियलिटी का जो कंसेप्ट अप्लाई करना है ना, वो इंडिविजुअली भी अप्लाई करना है, इन एग्रीगेट भी अप्लाई करना है। यानी अगर फर्ज कीजिए कि मटीरियलिटी लेवल हमने डिसाइड किया एक लाख, अगर एक मिसस्टेटमेंट डेढ़ लाख की है, क्या है? मटीरियल है? है मटीरियल। और अगर साठ हजार की मिसस्टेटमेंट है तो मटीरियल नहीं है। लेकिन अगर एक साठ की है और एक सत्तर की है, ये इंडिविजुअली मटीरियल नहीं है, इन एग्रीगेट मटीरियल है, तो क्या इनको मटीरियल समझा जाएगा? अगर ये दोनों मिसस्टेटमेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में है, क्या कहा जाएगा financial statement is materially misstated? Yes कहा जाएगा। यही कह रहे हैं कि मटीरियलिटी का कंसेप्ट आपने इंडिविजुअल मिसस्टेटमेंट में भी अप्लाई करना है और एग्रीगेट पे भी अप्लाई करना है। ये डेफिनेशन में पॉइंट क्लियर हुआ, इंडिविजुअल या एग्रीगेट?
अगला point, materiality depends on size as well as nature. Size as well, यानी size means amount, materiality amounts पे भी डिपेंड करती है और उसकी नेचर क्वालिटेटिवली भी कुछ सेम। इसी वजह ये ये जो नेचर है ना, नेचर, अगर मटीरियलिटी नेचर पे डिपेंड ना ना हो रही होती तो फिर डेफिनेशन में हमें फार्मूला दे देता, लेकिन चूंकि मटीरियलिटी अमाउंट्स की बेस पे भी डिसाइड की जाती है और नेचर की बेस पे भी, इसीलिए उसने सिर्फ अमाउंट दे दिया। अगर मटीरियलिटी अमाउंट देता तो वो सिर्फ क्वांटिटेटिव क्राइटेरिया को कवर कर रहा होता, क्वांटिटेटिव। हालांकि मटीरियलिटी क्वांटिटेटिवली और क्वालिटेटिवली दोनों तरीकों से डिसाइड होती है। भाई ये क्वालिटेटिव का क्या मतलब है? क्वालिटेटिव, हाँ क्वालिटेटिव का क्या मतलब है, क्वांटिटेटिव का क्या मतलब है? एक लाख मटीरियलिटी लेवल है, डेढ़ लाख की मिसस्टेटमेंट मटीरियल है, किस बेस पे? साइज की बेस पे, क्वांटिटेटिवली। क्वांटिटेटिवली बाज़ औक़ात ऐसा होता है छोटी सी मिस अमाउंट स्मॉल होती है, अमाउंट क्या होती है? स्मॉल होती है किसी एरिया में, लेकिन उसकी नेचर सेंसिटिव होती है और स्मॉल होने के बावजूद उसके होने की वजह से यूजर का डिसीजन चेंज हो जाता है। यूजर का डिसीजन, आपके सामने एक चार्टर्ड अकाउंटेंट आए, आप पूछे सर आपने कब सीए किया था? वो कहे बीस साल पहले। आपका बड़ा एक्सपीरियंस है, कहाँ कहाँ काम किया? इस जगह, इस मल्टीनेशनल कंपनी में, इस मल्टीनेशनल कंपनी, इस मल्टीनेशनल कंपनी में। अच्छा, तो आप जैसा बंदा तो है वो, उसने अगर एक कंपनी छोड़ी है तो उसे तो दूसरी कंपनी को हाथों हाथ लेना चाहिए। ये दरमियान में तीन महीने का गैप क्या आया? पिछली कंपनी आपने छोड़ी तीन महीने पहले और अब तीन महीने बाद। वो कहे नहीं ये बस ये छोटी सी ना मुझे सज़ा हुई थी, मैं थोड़ा सा दस पंद्रह हज़ार में हेर फेर सबूत साबित हो गया था मेरे पे दस पंद्रह हज़ार का हेर फेर। अब मुझे ये बताइए, आप ऐसे चार्टर, हालांकि कॉम्पिटेंट बहुत है, एक्सपीरियंस बहुत है, आप ऐसे चार्टर्ड अकाउंटेंट को हायर करेंगे? क्यों? सिर्फ दस पंद्रह हजार के हेर फेर की वजह से छोड़ देंगे उसको? नहीं हायर करें, करेंगे हायर के नहीं करेंगे? पहले मुझे डिसीजन बताया अपना। नहीं करेंगे। अबे क्यों नहीं करेंगे? दस पंद्रह हजार की तो चोरी की है और तीन महीने सिर्फ जेल काटी है या जो भी उसे सजा मिली है। क्यों? इसलिए कि साबित पंद्रह हजार हुआ है, हो सकता है जो साबित नहीं हुआ वो उसे कहीं ज्यादा हो, या हो सकता है पंद्रह हजार उसे मौका ही पंद्रह हजार का मिला हो। अब देखिए अमाउंट अगर आप देखें, आपने उसको करोड़ों का बिजनेस उसके हैंडओवर करना है, करोड़ों के लिहाज से ये तो थाउजेंड्स की अमाउंट है, इमटीरियल है।
लेकिन नेचर क्या है? क्वालिटेटिवली। इसीलिए याद रखें, सम टाइम ऐसा होता है कि कुछ इवेंट्स छोटे से होते हैं लेकिन उनका इफेक्ट ऐसा होता है, उनकी बेस पे हम बड़े-बड़े डिसीजन करते हैं। अक्लमंद को इशारा काफी होता है ना, तो यहाँ पे इशारा होता है, कई दफा ऐसे होता है इशारा, लेकिन उससे पता चल जाता है लोगों की नेचर कैसी है, उनकी सोच कैसी है। कोई एक बंदा जो है, फॉर एग्जाम्पल, आप उसके साथ ड्राइविंग बैठे हो, आपने उसके साथ बिजनेस करना है, ठीक है, बिजनेस मीटिंग के लिए जा रहे हैं, रास्ते में गया वो आपने देखा फॉर एग्जाम्पल उसने ट्रैफिक सिग्नल तोड़ दिया, सार्जेंट ने उसे कहा भाई साइड पे आ जाओ जरा, साइड पे उसने उसको 2000 लगाया, उसने कहा सार्जेंट ने जाओ। दिखने में छोटा सा इवेंट है, लेकिन आप इतना बड़ा उसके साथ अपना ज़िंदगी का लाइफ में डिसीजन करने जा रहे हैं, आपने बिजनेस करना है उसके साथ मिलके, आपके लिए एज प्रोफेशनल इसका एनालिसिस करें, इंडिकेशन नहीं है non compliance with laws and regulation करने की आदत है उसको, उसकी इंटेग्रिटी डाउटफुल है, क्यों? रिश्वत लेता है, ठीक है, जो इस तरह की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है मोस्ट प्रोबेबली वो फ्रॉडलेंट एक्टिविटी में भी इन्वॉल्व हो सकता है। एथिक्स उसके वीक है। दिखने में छोटा डिसीजन, आम बंदा कहेगा, कहेगा यार पागल हो, छोटे से वाकये की वजह से तुमने उसके साथ पार्टनरशिप जो है वो जो करनी थी वो नहीं की। लेकिन आप उसे बताएंगे कि ये अमाउंट बेशक इसमें स्मॉल इन्वॉल्व है, लेकिन इसकी नेचर क्रिटिकल है, सेंसिटिव है। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है हम अपनी डेली लाइफ में भी स्मॉल इवेंट्स होते हैं लेकिन उनकी वजह से हम सिग्निफिकेंट डिसीजन मेकिंग करते हैं। यही कंसेप्ट ऑडिट में भी इन्वॉल्व है। इसीलिए उसने कहा materiality depends on size as well as nature. लेकिन बहरहाल ये जो, अ, नेचर वाला कंसेप्ट है ना, ये हमने डिटेल डिस्कस करना है, ये डिस्कस होगा ISA 450 में। ISA इसीलिए 320 और 450 को इकट्ठा पढ़ाया जाता है कि इसके कंसेप्ट इंटरलिंक्ड है, और बाज़ औक़ात कुछ कंसेप्ट ऐसे हैं जो दोनों जगह पे डिस्कस हुए हैं। 320 में हल्का फुल्की डिस्कशन है, 450 में डिटेल डिस्कशन है, ठीक है। तो ये फोर यहाँ पे जो डिस्कशन होगी 320 में वो किसके इर्द गिर्द घूमेगी? क्वांटिटेटिव क्राइटेरिया के गिर्द। यहां तक क्लियर है? अभी तक के लेक्चर में हमने डेफिनेशन का एनालिसिस किया। ओके, आगे चलें। फिर मटीरियलिटी डिटरमिन क्यों की जाती है? इसे यूं भी कह सकते हैं मटीरियलिटी डिटरमिन क्यों की जाती है, इसे यूं भी कह सकते हैं मटीरियलिटी का इस्तेमाल क्या है, यूज क्या है। क्यों मटीरियलिटी को डिटरमिन करना? इसलिए कि मटीरियलिटी को इस्तेमाल करना है। भाई कहाँ इस्तेमाल करना है? अब आप कहें सर, अ, जब हम रिपोर्ट पे साइन कर रहे होंगे, इसलिए कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी में लिखा है whether financial statements are free from material misstatement, तो हम ये देखने के लिए कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट मटेरियल मिसस्टेटमेंट है कि नहीं, मटीरियलिटी को यूज करते हैं। बिल्कुल ठीक, मटीरियलिटी को इसलिए भी यूज किया जाता है, लेकिन सिर्फ इसीलिए यूज नहीं किया जाता। इसका यूज सिर्फ ये नहीं है, और भी यूजेस हैं। क्या यूजेस हैं? मटीरियलिटी को यूज किया जाता है in planning and audit, audit को प्लान करने के लिए यानी स्टार्ट में। मटीरियलिटी को यूज किया जाता है इन परफॉर्मिंग एन ऑडिट।
ऑडिट को परफॉर्म करने में एक होता है ना प्लान, एक होता है परफॉर्म। और मटेरियलिटी को कहाँ यूज किया जाता है? In evaluating fact of misstatement. आसान भाषा में बताऊं तो मटीरियलिटी को यूज किया जाता है तीन स्टेजेस पे, start of the audit, during audit, end of the audit. Start of the audit क्या करते हैं? प्लानिंग करते हैं। ड्यूरिंग ऑडिट क्या करते हैं? प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं। एंड ऑफ the audit क्या करते हैं? रिपोर्ट साइन करते हैं। तो तीनों फेजेस पे मटीरियलिटी यूज होती है। प्लानिंग फेज में क्या यूज होता है इसका? Audit strategy, audit plan decide करने में। ऑडिट स्ट्रेटजी एंड प्लान कि हमने किन एरियाज पे फोकस करना है, जो हाईली मटीरियल एरियाज हैं उनके ऊपर ज्यादा फोकस करना है, जो कम है उनके ऊपर कम फोकस करना। परफॉर्मिंग का मतलब क्या? अच्छा मुझे ये बताएं, परफॉर्मिंग ऑडिट का मतलब क्या होता है? प्रोसीजर परफॉर्म करना। जब हम प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं, एक है प्लानिंग, एक है परफॉर्मेंस। आपने अपनी स्टडीज प्लान करनी है इस सेशन की, छह महीने की आगे कैसे पढ़ना है, आपने स्ट्रेटजी डेवलप करनी है, प्लान डेवलप करना है। आप प्लानिंग करेंगे ओवरऑल लेवल पे, मैंने एक दिन में कितने घंटे पढ़ सकता हूँ और वीकेंड पे मैंने कितने घंटे पढ़ना है, टाइमिंग क्या होगी, नेचर क्या होगी, ज़बानी कलामी पढ़ना है कि लिख के प्रैक्टिस करनी है, केस स्टडी की ज़बानी कलामी प्रैक्टिस करनी है कि लिख के, टाइमिंग सुबह के टाइम पे पढ़ा करूँ, फर्म में जाने से पहले कि फर्म से आगे पढ़ा करूँ, एक्सटेंट कितने घंटे पढ़ा, ये प्लानिंग वगैरह है ना, ये करेंगे। जब आप स्टार्ट में प्लानिंग कर रहे होते हैं ना, वो आप ओवरऑल कर रहे होते हैं। जब आप उस प्लानिंग के ऊपर प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे होंगे, वो दूसरी स्टेज आ जाएगी, यानी उस प्लानिंग के अकॉर्डिंगली काम कर रहे होंगे, वो दूसरी स्टेज है, परफॉर्मिंग एन ऑडिट। ठीक, और एंड में जो एग्जाम होते हैं वो समझ लीजिए कि रिपोर्टिंग स्टेज है। तो मटीरियलिटी तीनों स्टेजेस पे यूज होगी, किन किन पे? प्लानिंग पे, परफॉर्मिंग पे और in evaluating effect of misstatement. Planning में किस लिए? Audit strategy, audit plan determine करने के लिए, स्टैब्लिश करने के लिए। परफॉर्मिंग ऑडिट, परफॉर्म कैसे करने के, ये डिसाइड करने के लिए कि किस एरिया पे क्या रिस्क असेसमेंट क्या है और उसके ऊपर प्रोसीजर क्या परफॉर्म करना है। यह है in performing audit. In performing audit का मतलब क्या है? इंडिविजुअल एरियाज पे क्या प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं ये डिसाइड करने के लिए। और आपको पता है वो प्रोसीजर रिस्क पे डिपेंडेंट होते हैं। ठीक है, रिस्क और मटीरियलिटी समझ लीजिए एक ही तस्वीर के दो रुख हैं।
In evaluating effect of misstatement का मतलब क्या है कि आपको जो प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे होंगे इसमें कोई मिसस्टेटमेंट मिलेंगी ना, एक एरिया में मिली, दूसरे में नहीं मिली, तीसरे में मिल गई, चौथे में नहीं मिली, पांचवें में नहीं मिली, छठे में मिल गई, कुछ मिसस्टेटमेंट मिलेंगी ना, तो इस स्टेज पे क्या कर रहे हैं हम, उन मिसस्टेटमेंट को इकट्ठा करके वैल्यूएट कर रहे हैं मटेरियल है कि नहीं है। In evaluating effect of misstatement का मतलब क्या है कि जो आपने मिसस्टेटमेंट आइडेंटिफाई किया ना सेकंड स्टेज पे, उनको इवैल्यूएट करना एंड में, क्या वैल्यू मटेरियल है कि नहीं। इसलिए कि अगर मटेरियल है तो हमारी रिपोर्ट ओपिनियन कुछ और होगा, मटेरियल नहीं है रिपोर्ट ओपिनियन कुछ और होगा। भाई फर्क समझ आया तीनों में? अच्छा, अब मैं एक आपको चीज़ बताने लगा जो स्टैंडर्ड में नहीं लिखी, जरा गौर से सुनिएगा, कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए ज़रूरी है। मटीरियलिटी किन फेजेस में यूज होती है? Planning audit performing, evaluating effect of misstatement. अब पहले वो बता दूं जो स्टैंडर्ड बताता है, जिसको पहले दो फेजेस है ना, ये इसकी डिस्कशन कहाँ हुई है? ISA 320 में। ISA 320 आपको मटीरियलिटी डिटरमिन करना सिखाएगा, कैलकुलेट करना सिखाएगा और इन दो एरियाज को डिस्कस करेगा। मटीरियलिटी का जो तीसरा यूज है कि कैसे इवैल्यूएट करना है मिसस्टेटमेंट को, ये कहां पे डिस्कशन होगी? फोर। तो 320 और 450 का स्कोप जहन में रखिएगा, ठीक है। लेकिन जरा ओवरऑल देखें, सीक्वेंस में चल रहे हैं ना, इंटरलिंक्ड है ना 320 और 450, ये क्लियर हो गया। अब इन तीनों को जरा एक दफा पढ़े और मेरे एक सवाल का जवाब दें जिसके ऊपर अगला कंसेप्ट बेस कर रहा है। इनमें से दो फेजेस ऐसे हैं जो overall financial statement as whole level पे परफॉर्म किए जाते हैं, या यूं कह ले दो, दो यूजेस ऐसे हैं जो ओवरऑल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को सामने रख के मटीरियलिटी को यूज किया जाता है। एक फेज ऐसा है जिसमें इंडिविजुअल एरिया लेवल पे मटीरियलिटी को यूज किया जाता है। फर्स्ट और लास्ट जो है ये ओवरऑल है, यह है मटीरियलिटी का यूज ओवरऑल लेवल पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को सामने रखता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एज होल। और जो इन परफॉर्मिंग एन ऑडिट हम मटीरियलिटी यूज करते हैं ना, ये है एरिया, ये मटीरियलिटी यूज कर रही हो रही होगी सेल्स में, परचेजेस में, डेटर्स में। ये फर्क समझ आ, ये बड़ा अहम फर्क था, दिखने में आपको थोड़ा सा लग रहा होगा लेकिन यह, ये पिक की बात आपने। आगे चलते हैं।
इसी कंसेप्ट के ऊपर अब मैंने ये एक कंसेप्ट इसमें समझाना। मटीरियलिटी की आपको याद होगा मैंने प्रीवियसली सिक्स हंड्रेड में किसी कंसेप्ट में डिस्कशन की थी कि डिफरेंट लेवल्स हैं सिग्निफिकेंस के। हमारे सामने कोई भी मैटर आता है ना, जैसे आपने देखा होगा वो आप कोई ऊबर पे जाए या कोई प्रोडक्ट यूज़ करें तो गूगल कहता है जी रेटिंग करें इसकी, तो आप वन, उसके डिफरेंट लेवल्स होते हैं, five star, four star, three star, two star, one star है। मैक्सिमम क्या होता है? फाइव, और मिनिमम क्या होता है? वन। इसी तरह हमारे ऑडिट में भी जो मिस स्टेटमेंट्स होती है ना, उनके डिफरेंट लेवल होते हैं, रैंक्स होते हैं बिल्कुल। एक है परवेसिव, वो ये स्टैंडर्ड डिस्कस नहीं करता, वो सिक्स सेवन हंड्रेड का सबसे ऊपर, जो सबसे बड़ी, जो सारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को ऐसी की तैसी फेर दे, ऐसी मिस स्टेटमेंट को क्या कहते हैं? परवेसिव। उससे नीचे मटीरियल, मटीरियल, मटीरियल से नीचे इमटीरियल, और इमटीरियल से नीचे क्लियरली ट्रिवियल। ठीक है, अब ये डिफरेंट टाइप्स आपको बता रहा हूं मटीरियलिटी को सामने रख के। मटीरियलिटी की ये तो मैंने आपको चार बता दी ना सिग्निफिकेंट, इसमें जो मटीरियलिटी है इसको आगे खोल रहा हूं मैं। एक मटीरियलिटी होती है ओवरऑल, जिसे कहते हैं मटीरियलिटी फॉर फाइनेंस, स्टैंडर्ड नाम इसका क्या देता है? Materiality for financial statement as whole. क्या नाम देता है? Materiality for financial statements as whole. ये वो मटीरियलिटी लेवल होता है जो सारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को सामने रख के डिसाइड किया जाता है, इंडिविजुअल एरिया को नहीं, सारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को सामने रख के। यह है materiality for financial statement as whole. एक होता है परफॉर्मेंस मटीरियलिटी, यह वो मटीरियलिटी लेवल है जो इंडिविजुअल एरियाज में प्रोसीजर परफॉर्म करने के लिए यूज़ किया जाता है। चूँकि ये प्रोसीजर परफॉर्म करने के लिए यूज़ किया जाता है, वो मटीरियलिटी लेवल जो प्रोसीजर परफॉर्म करने के लिए यूज़ किया जाता है उसे कहते हैं परफॉर्मेंस मटीरियलिटी। नाम से जाहिर हो रहा है प्रोसीजर परफॉर्म करते हुए इसको यूज़ किया जाएगा इंडिविजुअल एरियाज लेवल पे, यह है परफॉर्मेंस मटीरियलिटी। ठीक है, अच्छा आप मुझे ये बताइए कि आपने कहा इधर भी मटीरियलिटी यूज होगी, इधर भी यूज होगी, इधर भी, ऐसे ही ना। पहले स्टेज पे, फेज पे कौन सी मटीरियलिटी यूज होगी? ओवरऑल, जिसे स्टैंडर्ड क्या नाम देता है? Materiality for financial statement as whole, या समटाइम सिर्फ मटीरियलिटी का लफ्ज भी लिखा होगा ना, तो इससे मुराद यही लेवल होता है। बताइए पहली स्टेज पे ओवरऑल यूज होगा या परफॉर्मेंस मटीरियलिटी?
ओवरऑल। दूसरी स्टेज पे परफॉर्मेंस मटेरियलिटी, तीसरी स्टेज पे ओवरऑल। शाबाश, ये समझ आ गई ओवरऑल और परफॉर्मेंस है। अच्छा, परफॉर्मेंस मटेरियलिटी डिसाइड क्यों किया जाता है?
जो हमारी जो एक्सपेक्टेड है, जो हमने प्रोजेक्शन करनी है, वो उससे जो है।
छोटे से सवाल का जवाब दीजिए। ये ओवरऑल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, इसके अंदर डिफरेंट एरियाज होंगे, किसी एरिया का नाम बता दें, सेल्स, और बता दें inventory, fix assets. Overall materiality level है एक लाख, एक लाख। यहां पे मिस स्टेटमेंट है डेढ़ लाख की, मटेरियल है कि नहीं? करेक्ट करवाई जाएगी। ये मिस स्टेटमेंट ओवरऑल मटेरियलिटी से एक्सीड हो रही है, financial statements are materially misstated, agreed? अगर मिस स्टेटमेंट है एटी थाउजेंड की, है मटेरियल? नहीं। पिक कर रहे हैं बात? अच्छा, फिक्स एसेट में आ जाएं, इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाएं। यहां पे दो लाख की मिस स्टेटमेंट है, मटेरियल करेक्ट करवाएंगे। और अगर यहां पे सेवेंटी थाउजेंड की मिस स्टेटमेंट है, करेक्ट करवाएंगे, इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाए, इमटीरियल है क्योंकि एक लाख से कम है सत्तर हजार, एक लाख से कम है, इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाए। इसका मतलब यह हुआ अगर आप यही मटीरियलिटी लेवल लेके एरिया लेवल पे काम करें तो इससे इंडिविजुअल मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स तो आइडेंटिफाई हो जाएंगी, लेकिन रिस्क है कि अगर आपने ओवरऑल मटीरियलिटी लेवल को ही एरिया लेवल पे प्रोसीजर परफॉर्म करते हुए यूज किया तो रिस्क है। क्या रिस्क है कि इंडिविजुअल मिसस्टेट मटेरियल तो आप आइडेंटिफाई कर लेंगे, लेकिन इंडिविजुअली इमटीरियल एग्रीगेट होके मटीरियल हो जाएंगी और ओवरऑल मटीरियलिटी से एक्सीड कर जाएंगी। एग्री करते हैं? यानी अगर ओवरऑल मटीरियलिटी को ही हम, मैं आपको जस्टिफिकेशन बता रहा हूं कि क्यों इस पॉइंट पे हम परफॉर्मेंस मटीरियलिटी यूज करते हैं और इन पे ओवरऑल क्यों यूज करते हैं, उसकी जस्टिफिकेशन बता रहा हूं। क्योंकि अगर वही मटीरियलिटी लेवल हम प्रोसीजर परफॉर्म करते हुए यूज करें ना ओवरऑल वाला, तो इंडिविजुअली मटेरियल तो आइडेंटिफाई हो जाएंगी, लेकिन इंडिविजुअली इमटीरियल एग्रीगेट होके मटेरियल हो जाएंगी, वो फिर मसला रह जाएगा। तो बताइए मटेरियलिटी का कंसेप्ट क्या कहता है? इंडिविजुअली इंडिविजुअली मटेरियल को सिर्फ देखना है कि एग्रीगेट को भी देखना है? इसका मतलब है हमें कोई ऐसी अप्रोच लगानी चाहिए जिसमें इंडिविजुअली मटेरियल भी डिटेक्ट हो जाए और इंडिविजुअली इमटीरियल एग्रीगेट मटेरियल हो जाए जो हो रही है, इनको भी हम एड्रेस कर लें, होना चाहिए। और इसका इलाज क्या निकाला है हमारे सीनियर्स ने कि एरिया लेवल पे जब आपने प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं उस वक्त जो मटेरियलिटी लेवल यूज करना है वो ओवरऑल मटेरियलिटी लेवल नहीं यूज करना, बल्कि उसका ब्रेक डाउन यूज करना है, ब्रेकअप यूज करना है, उसको उसके हिस्से करके उसका पार्ट यूज करना है, स्मॉलर लेवल। और उस स्मॉलर लेवल को जो एरिया लेवल पे प्रोसीजर परफॉर्म करने के लिए यूज किया जाता है क्या कहते हैं? Performance materiality. अब स्टैंडर्ड की लैंग्वेज में बता रहा हूं, कोई आपसे पूछे परफॉर्मेंस मटेरियलिटी क्या है तो आप कहेंगे ये ऐसा लेवल ऑफ मटेरियलिटी है जो कि सेट करता है auditor, set by auditor which is less than overall materiality. किस लिए? To reduce the risk. Risk reduce करने के लिए। कौन सा रिस्क रिड्यूस करने के लिए? कि इंडिविजुअली इमटीरियल एग्रीगेट होके मटेरियलिटी को ना एक्सीड कर जाए, इसलिए। तो बताइए परफॉर्मेंस मटेरियलिटी काम की चीज है कि नहीं है? चलिए आगे चलते हैं। एक मिनट ठहरिए, यहाँ पे मैं आपको ये क्लियर कर दूं, यहाँ पे ब्रेक लगा के क्वेश्चन लेता हूँ आपका। ओवरऑल पता चल गया क्या है? परफॉर्मेंस पता चल गया क्या है? है? अच्छा मुझे बताइए ओवरऑल मटेरियलिटी क्या थी? फॉर एग्जाम्पल एक लाख, यानी एक लाख से ज्यादा की मिसस्टेटमेंट होगी यूजर का डिसीजन चेंज हो जाएगा, कम की होगी तो नहीं। अच्छा ये ओवरऑल है एक लाख। फर्ज कीजिए यहाँ पे हमने, अ, से, सेल्स के लिए एरिया लेवल पे मटेरियलिटी सेट कर दी ट्वेंटी थाउजेंड, फर्ज कीजिए ट्वेंटी थाउजेंड। तो इस एग्जाम्पल के मुताबिक ओवरऑल मटेरियलिटी है एक लाख, परफॉर्मेंस मटेरियलिटी क्या है? ये एरिया टू एरिया वेरी करेगी, ठीक है। एग्जाम्पल सेल्स की ले रहा हूं ट्वेंटी थाउजेंड, जाहिर है डेटर में डिफरेंट होगी। ये क्वालिटेटिव मटेरियलिटी क्या है?
अमाउंट से
अमाउंट से रिलेटेड नहीं है, लेकिन नेचर ऐसी होती है कि उसका डिसीजन चेंज हो जाए। तो ये जो ओवरऑल मटेरियलिटी है ना, ये जो डेफिनेशन मैंने आपको सिखाई थी, ये किसकी थी भला? ओवरऑल की कि मटेरियलिटी की? सॉरी, ओवरऑल मटेरियलिटी की कि परफॉर्मेंस मटेरियलिटी की?
ये ओवरऑल की, शाबाश। तो ओवरऑल मटेरियलिटी की दो, दो टाइप्स हैं, एक साइज, दूसरा नेचर। तो ये जो ओवरऑल मटेरियलिटी है ना, ये है depending on size, overall materiality on the basis of size. Qualitative materiality क्या है? Materiality on the basis of nature. और परफॉर्मेंस मटेरियलिटी क्या है? ओवरऑल का ब्रेकअप एरिया लेवल पे प्रोसीजर परफॉर्म करने के लिए। तीनों में फर्क समझ आया आपको? ठीक है। इसको स्टैंडर्ड टेक्निकली नाम क्या देता है भला? Materiality for financial statement as whole. ये जो क्वालिटेटिव मटेरियलिटी है, इसको स्टैंडर्ड टेक्निकली नाम पता क्या देता है? Materiality for financial statement as whole नहीं, materiality for particular class of transaction, account balance और डिस्क्लोजर्स। थोड़ा सा लंबा नाम है। इसको क्या नाम देता है? Materiality for particular class of transaction, account balance और डिस्क्लोजर। ये पर्टिकुलर का लफ्ज क्या बताता है? भाई ऐसा एरिया जिसमें सेंसिटिविटी है, जिसमें थोड़ी सी भी मिसस्टेटमेंट होगी, हम उसको मटेरियल कंसीडर करेंगे। जैसे रिलेटेड पार्टी का एरिया, जैसे non compliance with laws and regulation, legal requirements वाला एरिया, लीगल कंप्लायंस वाला एरिया, डेट कोवेनेंट रिक्वायरमेंट्स वाला एरिया, फ्रॉड का एरिया। यहाँ पे जब हम काम कर रहे होते हैं तो चाहे स्मॉल अमाउंट की भी मिसस्टेटमेंट हो, मटेरियल कंसीडर करते हैं। तो समझ रहे हैं? एक है ओवरऑल मटेरियलिटी, ये डिपेंड होती है size as well as nature. ये है overall materiality depending on size, ये है overall materiality depending on nature. इसके नाम स्टैंडर्ड ने जो दोनों के यूज किया वो नाम आपको बता दिए मैंने, ताकि जब स्टैंडर्ड आप पढ़ रहे हो ना तो आपको पता हो कि इसका नाम क्या है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ मैं कंसेप्चुअल वर्ड यूज कर रहा हूँ। ओवरऑल मटेरियल आप स्टैंडर्ड पढ़ेंगे उसमें क्वालिटेटिव मटेरियलिटी नहीं लिखा होगा, क्या लिखा होगा भला? Materiality for particular class of transaction account balance और डिस्क्लोजर। वहां पे ओवरऑल मटेरियलिटी या क्वांटिटेटिव मटेरियलिटी नहीं लिखा होगा, क्या लिखा होगा? Materiality for financial statement as whole. Performance materiality लिखा होगा। हाँ अलबत्ता यह है एरिया लेवल पे, ये आपको समझा दिया क्या है। Amount set by auditor less than overall materiality to reduce the risk, क्या कि इंडिविजुअली इमटेरियल एग्रीगेट होके मटेरियल ना बन जाए, क्योंकि हमने देखना है इंडिविजुअली भी मटेरियल नहीं होना चाहिए मिसस्टेटमेंट को और एग्रीगेट भी नहीं होना चाहिए। तो ये परफॉर्मेंस मटेरियलिटी इंश्योर करती है, इंडिविजुअली भी ना एग्रीगेट भी ना। फिर है क्लियरली ट्रिवियल। ये क्या क्लियरली ट्रिवियल के बारे में एक चीज ध्यान में रख ले, ये परफॉर्मेंस मटेरियलिटी ओवरऑल मटेरियलिटी से बड़ा होगा छोटा होगा?
छोटा ही होगा, जाहिर है उसी का ब्रेकअप है तो छोटा ही होगा। अच्छा, परफॉर्मेंस मटेरियलिटी डिसाइड कैसे होता है भला? ऑडिटर की जजमेंट है, ठीक, ये मैथमेटिकल फार्मूला नहीं है, बेसिकली है ये ब्रेकअप ओवरऑल मटेरियलिटी का ही, लेकिन वैसा ब्रेकअप नहीं है जैसा आप कॉस्ट अकाउंटिंग में वो सीखते हैं ओवरहेड्स की एलोकेशन। ओवरहेड्स की एलोकेशन जब आप डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में करते हैं ना तो एग्जैक्टली इक्वल आती है, लेकिन जब आप ओवरऑल मटेरियलिटी की एलोकेशन करेंगे ना डिफरेंट एरियाज में तो वो एग्जैक्टली इक्वल आए लाजमी नहीं है, वो मैथमेटिकल फार्मूले से नहीं। क्यों? क्योंकि ऑडिटर की जजमेंट पे डिपेंड करती है, ठीक है। उसका सम का हो सकता है ओवरऑल मटेरियलिटी से कम हो सकता है, ज़्यादा हो, ठीक है। वो ऑडिटर डिसाइड करता है यार इस एरिया पिछली पिछले साल इस एरिया में बड़ी ज़्यादा गलतियां थी। आपको मैंने बताया ना रिस्क और मटेरियलिटी में क्या रिलेशनशिप है, क्या
जी सर, आपने कहा एक ही
मैंने कहा एक ही तस्वीर के दो इंटर एस नहीं, मटेरियलिटी और रिस्क में इनवर्स रिलेशनशिप है, लिख लें, मटेरियलिटी और रिस्क में इनवर्स रिलेशनशिप है। बस इतना सोचना है, अब आगे ये नहीं सोचना मटेरियलिटी बड़े रिस्क पे ये इफेक्ट है, इसमें डिपेंडेंट कौन सा है इंडिपेंडेंट कौन सा है, ये नहीं सोचना, सिर्फ एक लाइन, मटेरियलिटी और रिस्क में इनवर्स रिलेशन। तो अगर मुझे लगे, खुद बताएं, मुझे लगे इन्वेंट्री में रिस्क ज्यादा है तो बताइए इन्वेंट्री में परफॉर्मेंस मटेरियलिटी ज्यादा होगी कि कम होगी? कम होगी, शाबाश। तो परफॉर्मेंस मटेरियलिटी इसी तरह हम अंडरस्टैंडिंग ऑफ एंटिटी की बेस पे, एक्सपेक्टेड मिसस्टेटमेंट की बेस पे, पिछले साल कितनी मिसस्टेटमेंट थी इस बेस पे, यानी हमने ये अंदाज़ा लगाना है कि जब एरिया लेवल पे किसी भी एरिया पे परफॉर्मेंस मटेरियलिटी लेवल डिटरमिन कर रहे होंगे ना, हमने ये सोचना है यार इस एरिया में गलतियों का चांस ज़्यादा है कि कम है। अगर उसमें रिस्क ज़्यादा होगा, रिस्क ऑफ मिसस्टेटमेंट, तो हम मटेरियलिटी लेवल क्या रखेंगे? कम रखेंगे। अगर रिस्क कम हो ज़्यादा रखेंगे, सिंपल, ठीक है। तो उस एरिया की नेचर को देख के परफॉर्मेंस मटेरियलिटी को डिसाइड करना है, मिसस्टेटमेंट को देख। ओवरऑल मटेरियलिटी की परसेंटेजेस बराबर करके ना, वैसे नहीं करना, मैथमेटिकल फार्मूला नहीं लगाना, जजमेंटल डिसीजन करना। अच्छा, ये तो परफॉर्मेंस मटेरियलिटी मैंने आपको समझा दिया, परफॉर्मेंस मटेरियलिटी क्या है, क्यों डिसाइड की जाती है और कैसे, किन फैक्टर को सामने रख के डिसाइड करते हैं, तीनों चीजें बता दी। आगे चलें, क्लियरली ट्रिवियल क्या है? क्लियरली ट्रिवियल क्या है? हमारे टीचर हमें बताया करते थे, एक दो दफ़ा मैंने चेक भी किया, ज़्यादा नहीं, फिर इसके ऊपर मैंने वेरीफाई किया। राउंडिंग ऑफ का कंसेप्ट आपको पता है क्या होता है भला?
वो टू डेसिमल पॉइंट्स तक
2.3 है, इसको राउंड ऑफ करके 2 कर दें। 7.8 है, इसको राउंड ऑफ करके 8 कर दें, ऐसे ही है। राउंडिंग ऑफ की वजह से जो टोटल होता है उसमें थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है, एग्रीड। लेकिन कुछ राउंडिंग ऑफ अपवर्ड होती हैं, कुछ राउंडिंग ऑफ डाउनवर्ड होती हैं। अगर कोई रैंडमली डिस्ट्रीब्यूटेड नंबर्स होंगे ना, आप उनको चेक टोटल करेंगे तो चाहे 50 फिगर्स का टोटल करें चाहे 5 लाख का टोटल करें, जो राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस आएगा ना, रैंडम डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहा हूं, वो 5 से ज्यादा का नहीं आएगा। अजीब बात लग रही है ना आपको? यानी एक्चुअल टोटल में और राउंडिंग ऑफ की वजह से जो टोटल किया होगा, इन दोनों के टोटल में 5 से ज्यादा का फर्क नहीं आएगा। बज़ाहिर ये बड़ी अजीब सी बात लगती है, आप ट्राई करके देखिएगा क्यों नहीं आएगा।
जितना नीचे आता उतना ऊपर भी चला।
हाँ, जितना नीचे आता है उतना ऊपर भी चला जाता है, जितना ऊपर जाता है उतना नीचे भी चला जाता है। थोड़ा बहुत फर्क जरूर रहता है, लेकिन वो फर्क ना होने के बराबर होता है। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ एरर्स ऐसे होते हैं जिनको आप एग्रीगेट भी कर लेना। अब ये देखें, ये जो राउंडिंग ऑफ एरर है, आपने एग्रीगेट भी कर लिया, ये फिर भी 5-7 से ज्यादा नहीं जाएगा, 5 से ऊपर नहीं जाएगा। इसी तरह ऑडिट में भी कुछ मिसस्टेटमेंट ऐसी होती हैं जिनको एग्रीगेट कर लें तो वो मटेरियल बन सकती हैं। कुछ मिसस्टेटमेंट ऐसी होती हैं जो इतनी छोटी होती हैं, इतनी छोटी होती हैं, इतनी छोटी, फिर बोलें इतनी छोटी होती हैं, इतनी, इनको स्टैंडर्ड नाम दिया उसने, लफ्ज यूज किया इनकॉन्सिक्वेंशियल। इनकॉन्सिक्वेंशियल इतनी छोटी होती है कि उन्हें एग्रीगेट भी कर लेना फिर भी मटेरियल नहीं बन सकते। यानी इमटीरियल और क्लियरली ट्रिवियल दोनों मिसस्टेटमेंट एक ही है या इनमें फर्क है? फर्क है, शाबाश। क्या फर्क है? इमटीरियल इंडिविजुअली तो इमटीरियल है, एग्रीगेट होके मटेरियल हो सकती है, और क्लियरली ट्रिवियल इंडिविजुअली भी इमटीरियल है, एग्रीगेट होके भी इमटीरियल ही रहेगी। तो यह है क्लियरली ट्रिवियल, ठीक है। अब ये चार मटेरियलिटी के लेवल डिस्कस हो गए ना। यहाँ पे इस स्टैंडर्ड में इसकी डिटेल में डिस्कशन हुई है, इसकी, इन दोनों की ना ISA 450 में डिस्कशन हुई है। लेकिन आपको ये जानने की जरूरत नहीं है कि कौन सा कंसेप्ट किधर डिस्कस हुआ, आपने दोनों को इकट्ठे ही पढ़ना है। आपने यूं कहना है भाई दोनों मटेरियलिटी ही डिस्कस हुआ, ठीक है। फिर टाइप्स क्लियर हो गई। अभी तक 320 में मैंने क्या समझाया आपको? डेफिनेशन समझाया, रीजन समझाई, यूज, टाइप्स बताई, क्लियर। अब क्या हमने डिस्कस करना है? How determine materiality को डिटरमिन कैसे किया जाता है। सॉरी क्वेश्चन आपका, सॉरी बताइए।
सर अगर एक अमाउंट जो है वो मटीरियल हो जाए, जैसे इस एग्जांपल में अगर एक लाख से ज़्यादा चली जाए कि तो जो इमटीरियल होगी उसको भी सही करवाएंगे।
हाँ हाँ, ठीक है। अच्छा, वो थोड़ा नेक्स्ट 450 का क्वेश्चन है जो उन्होंने पूछ लिया, लेकिन चूंकि 450 भी मैं नहीं करवाना है और आज ही के लेक्चर में करा, इसलिए इनका आंसर दे रहा हूं। आपने ये नहीं समझा फिर बाद में सर ने 320 तो तसल्ली से करवाया डेढ़ घंटे में और 450 सर ने भुगता दिया, आधे घंटे में करवा दिया। ये नहीं सोच, क्यों? कंसेप्ट इधर उधर आगे पीछे हो जाते हैं। अच्छा, अब सुनिए, यहां पे है 1 लाख, क्वेश्चन इनका क्या है सुन लें। उनका सर फर्ज कीजिए इधर है मिस स्टेटमेंट्स कुछ इस तरह, सेल्स में है मिस स्टेटमेंट फर्ज कीजिए 120,000 की और इधर है 30,000 की। कौन सी मिस स्टेटमेंट करेक्ट करवानी चाहिए? 120,000 तो कंफर्म है ना, मटेरियल है, ये मटेरियल नहीं है। हमें कौन सी मिस स्टेटमेंट करेक्ट करवानी चाहिए? 120 वाली। स्टैंडर्ड क्या कहता है सुने, स्टैंडर्ड कहता है आपने इंडिविजुअली मटेरियल मिस स्टेटमेंट सारी की सारी करेक्ट करवानी, एग्रीड? और इंडिविजुअली इमटीरियल और एग्रीगेट मटेरियल हो जाए तो क्या सारी करेक्ट करवानी है? वो कहता है इतनी को करेक्ट करवाना रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड क्या है? इतनी को मिस स्टेटमेंट करेक्ट करवाएं कि रिमेनिंग का इफेक्ट इमटीरियल हो जाए। रिक्वायर्ड ये है, यानी यहां पे स्टैंडर्ड के मुताबिक क्या रिक्वायर्ड है, कौन सी मिस स्टेटमेंट? 120 वाले, ये रिक्वायर्ड नहीं है। लेकिन प्रैक्टिकली हम क्या करते हैं भला, सारी हम कहते हैं यार मिस स्टेटमेंट आइडेंटिफाई तो 20 रुपए भी वो कैश फ्लो आउट हो जाती है कभी कभी 10 रुपए की वजह से।
बीस रुपये भी सही
तो प्रैक्टिकली हम क्या करते हैं, जितनी भी मिसस्टेटमेंट सारी की सारी कम्युनिकेट कर देते हैं और उन्हें कहते हैं करेक्ट कर लो, मैनेजमेंट नॉर्मली करेक्ट कर भी देती है। लेकिन याद रखें मैनेजमेंट चाहे हमारे कहने पे 10 रुपए की मिस स्टेटमेंट भी करेक्ट कर, कर दे, ठीक है, लेकिन बाय स्टैंडर्ड क्या रिक्वायर्ड है कि कितनी मिस स्टेटमेंट करेक्ट करवानी है कि रिमेनिंग का इफेक्ट, रिमेनिंग अनकरेक्टेड का इफेक्ट क्या हो जाए, इमटीरियल हो जाए। तो याद रखें हर मिस स्टेटमेंट करेक्ट कराना रिक्वायर्ड नहीं है, ठीक है। अगर इंडिविजुअली भी और एग्रीगेट भी इमटीरियल ही रह रही हैं तो उसको आप अनकरेक्ट करेक्ट रिक्वायर्ड, रिकॉर्ड रखना है अपने पास। ये 450 में बताऊंगा रिकॉर्ड क्यों रखना है। रिकॉर्ड हर मिस स्टेटमेंट का रखना है, रिक्वेस्ट भी कर दें मैनेजमेंट को, करेक्ट कर दें, ठीक है, लेकिन रिक्वायर्ड क्या है बाय लॉ, इसे कितनी करेक्ट करवानी है, रिमेनिंग का इफेक्ट इमटीरियल हो जाए।
एग्रीगेट
क्लियर हो गया आपका आंसर?
एक और अच्छा सर ये इन्वेंट्री में ज़रा ये लिखिएगा ज़रा सिक्सटी थाउजेंड और परफॉर्मेंस मटीरियलिटी लिखें फिफ्टी थाउजेंड।
जी जी, और पूछिए। अच्छा, अभी ना वो कम्प्लेक्स कैलकुलेशन की तरफ ना जाएं, अभी बेसिक कंसेप्ट की तरफ रहें, वो फिर ना आगे चले जाएंगे, हम गुम हो जाएंगे हम।
उसका भी आंसर यही बनता है।
हाँ, उसका भी आंसर ये है, परफॉर्मेंस मटीरियलिटी लेवल पे भी हमारा डिसीजन यही होगा। ये तो मैंने एग्जांपल सिंपल रखने के लिए ना यहाँ पे जो मटीरियलिटी कंपेयर करवाया ना ओवरऑल के साथ करवाया। अगर परफॉर्मेंस मटीरियलिटी को भी सामने रख के ना आप ये चाह रहे हैं ना इनको परफॉर्मेंस मटीरियलिटी हर एक को दे दूं और फिर उसके बाद कंपेयर करूं, उसमें भी एग्जाम्पल थोड़ी सी कम्प्लेक्स हो जाएगी, डिसीजन यही आएगा, ठीक है।
यानी कि जो ठीक करवाने वाला डिसीजन जो है यही है।
रिम-, हाँ बिल्कुल, कि रिमेनिंग वो फर्क सिर्फ ये है कि वो डिसीजन आपने ओवरऑल लेवल की बजाय एरिया लेवल पे करना, कंसेप्ट सेम है।
लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन और है, वो नहीं है जो मैं पूछना चाह रहा हूँ। यहाँ पे ये है कि आप परफॉर्मेंस मटीरियलिटी से अगर कोई अमाउंट बढ़ जाती है, मटीरियलिटी से कम है ओवरऑल, तो उसे क्या नाम देंगे?
इनका क्वेश्चन ये है कि अगर कोई मिसस्टेटमेंट परफॉर्मेंस से एक्सीड कर जाए, ओवरऑल से कम हो, उसे क्या नाम देंगे? क्लाइंट को जाके कहेंगे सर फर्ज कीजिए वो सत्तर हजार की है, ये फिफ्टी थाउजेंड है परफॉर्मेंस मटेरियलिटी, सेवेंटी थाउजेंड आई, एक लाख है ओवरऑल। क्लाइंट को जाके कहेंगे करेक्ट कर दें, क्लाइंट करेक्ट कर दे तो मसला ही खत्म, नहीं करेक्ट करे तो क्या करेंगे, साइड पे लिख लेंगे। एंड पे जाके अब हमारे, हम इंडिविजुअल है ना, छोटे लेवल के लोग, हमारे लिए ये मटेरियल है, लेकिन हम क्लाइंट ने करेक्ट नहीं की, हमने साइड पे लिख दी। एंड पे जब पार्टनर इस लेवल पे पहुंचेगा ना, तो वो ये सारी मिसस्टेटमेंट को इकट्ठा करके फिर दूसरियों के साथ कंपेयर करके देखेगा। अगर ये सेवेंटी थाउजेंड दूसरी मिसस्टेटमेंट के साथ मिलके मटेरियल बन रही हुई ना, एक लाख से ऊपर जा रही हुई, तो पार्टनर पकड़ लेगा क्लाइंट को, कहेगा अब ठीक करो। लेकिन अगर दूसरियों के साथ मिलके भी ये एक लाख से कम ही हो रही है तो फिर पार्टनर कहेगा ठीक है। यानी इन शॉर्ट अगर कोई मिसस्टेटमेंट परफॉर्मेंस मटेरियलिटी से एक्सीड हो रही हो लेकिन ओवरऑल मटेरियलिटी से कम हो तो ओपिनियन मॉडिफाई नहीं होगा। ओपिनियन मॉडिफाई इस स्टेज पे होता है ना, ठीक है, और इस स्टेज पे कौन सी मटेरियलिटी यूज करते हैं हम? ओवरऑल। क्लियर हो गया जी? आगे चलते हैं। मटेरियलिटी को डिटरमिन कैसे किया जाता है? डिपेंड करता है किस मटेरियलिटी की बात कर रहे हो, अ, इसकी बात कर रहे हो, इसकी बात कर रहे हो कि इसकी बात कर रहे हो? इसकी पहले वाले, इसको नंबर दे देते हैं, पहले वाली, दूसरे वाली, तीसरी वाली, चौथी वाली, कौन सी सिखाऊं?
नहीं, कहीं सारी। पहले कौन सी सिखाऊं? अच्छा, क्लियरली ट्रिवियल के बारे में स्टैंडर्ड कोई डिस्कस नहीं करता, ना 320 ना 450। वो कहते हैं बस ये बहुत ही छोटी सी अमाउंट होती है, ऑडिटर अपनी जजमेंट पे डिस्कस, खत्म, ये निकल गई। परफॉर्मेंस मटेरियलिटी वो कहते हैं एरिया लेवल पे डिसाइड होती है, ऑडिटर की जजमेंट होती है, मैथमेटिकल फार्मूला नहीं है इसमें। ऑडिटर देखता है एरिया में रिस्क ऑफ मिसस्टेटमेंट कितना है, ये वो पिछले साल उस एरिया में जितनी मिसस्टेटमेंट्स आइडेंटिफाई होती है उनको सामने रखता है, अंडरस्टैंडिंग ऑफ एंटिटी को सामने रखता है, इस साल इस एरिया में कितनी मिसस्टेटमेंट एक्सपेक्टेड है उसको सामने रख के, ये दो तीन फैक्टर्स को सामने रख के परफॉर्मेंस मटेरियलिटी डिसाइड करता है। ये भी क्लियर। क्वालिटेटिव मटेरियल ये डिपेंड करता है, कुछ एरियाज हमारे ऑडिट में ऐसे होते हैं जिनमें छोटी सी, जो बड़े सेंसिटिव होते हैं, उसमें छोटी सी भी मिसस्टेटमेंट हो ना, हम कहते हैं नहीं भाई यूजर का डिसीजन इफेक्ट हो जाएगा। जैसे नॉन कंप्लायंस पे laws and regulation, fraud, debt covenant requirements, ठीक है, इनमें। अच्छा, वो कौन से एरियाज हैं जिनमें स्मॉल मिसस्टेटमेंट भी मटेरियल होती है, यानी क्वालिटेटिव? इनकी ब्रीफ गाइडेंस अवेलेबल है 320 में, लेकिन डिटेल गाइडेंस कहाँ पे अवेलेबल है? 450 पूरी लिस्ट देता है आपको कि भाईजान ये ये वो एरियाज हैं जिनमें स्मॉल मिसस्टेटमेंट भी मटेरियल होगी। और मैंने 3 4 5 एग्जाम्पल आपको शेयर की हुई है। हाँ, बाकी की क्यों नहीं, क्योंकि एग्जाम में ज़्यादातर केस स्टडी में यही यूज होती है, फ्रॉड और non compliance with laws and regulation, debt covenant requirements की वायलेशन, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन, या ऐसी जो मैनेजमेंट की रिम्यूनरेशन को इफेक्ट कर रही हूँ, मैनेजमेंट की रिम्यूनरेशन इफेक्ट कर रही हूँ। इसके लिस्ट कहाँ मिले? 450। ये भी साइड पे हो गया, बाकी कौन सा बचा? ओवरऑल मटेरियलिटी कैसे डिसाइड होती है? भाई ये होती है डिसाइड एक फार्मूला के जरिए से। फार्मूला क्या है? हम overall materiality is equal to कोई ना कोई सूटेबल सा बेंचमार्क, मुनासिब सा बेंचमार्क और सूटेबल परसेंटेज। ओवरऑल मटेरियलिटी किसके इक्वल है? Benchmark multiplied by suitable benchmark multiplied by suitable percentage. भाई बेंचमार्क का मतलब क्या है? कोई ना कोई किसी चीज से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, किसको? परसेंटेज को। अब अगला क्वेश्चन, बेंचमार्क क्या हो सकता है? बेंचमार्क क्या हो सकता है? सुनिए, उसको एक्सप्लेन कर रहा है। Benchmark depends on elements of financial statement, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का कोई ना कोई एलिमेंट होगा, जैसे प्रॉफिट, जैसे ग्रॉस प्रॉफिट, यानी वो इंफॉर्मेशन होगी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आ रही होती है, जैसे प्रॉफिट, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जैसे ग्रॉस प्रॉफिट, जैसे सेल्स, जैसे टोटल एक्सपेंडिचर, जैसे टोटल एसेट्स, जैसे इक्विटी।
तो बेंचमार्क क्या होगा? बेंचमार्क के असूल बता रहा हूं, पहला असूल क्या है? बेंचमार्क कहां से उठाना है? फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एलिमेंट कोई ना कोई उठाना है। क्लियर? सबसे ज्यादा प्रैक्टिस में बेंचमार्क कौन सा यूज होता है भला? Profit before tax. और फिक्स एसेट कहां से यूज होता है? Profit before tax. Fix asset का एरिया करके आए लगता है। Profit before tax, profit oriented entity हो तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स। क्या प्रॉफिट बिफोर टैक्स के अलावा भी कोई बेंचमार्क, कोई एरिया, कोई एलिमेंट बेंचमार्क के तौर पे सेलेक्ट किया जा सकता है? यस, किया जा सकता है। किसके? जैसे प्रॉफिट ओरिएंटेड एंटिटी है तो प्रॉफिट को बेंचमार्क, अब डेफिनेशन से रिलेट करता हूं। प्रॉफिट ओरिएंटेड एंटिटी है तो यूजर का डिसीजन किस पे बेस कर रहा है? तो मटेरियलिटी के लिए बेंचमार्क कौन सा होगा? और अगर नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है तो फिर प्रॉफिट कोई रेवेन्यू, टोटल रेवेन्यू या टोटल एक्सपेंडिचर होगा। तो बेंचमार्क किस पे डिपेंड किया? कोई ना कोई एलिमेंट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट होगा। दूसरी चीज नेचर ऑफ एंटिटी पे डिपेंड करता है, जैसे मैंने बताया प्रॉफिट ओरिएंटेड एंटिटी है तो बेंचमार्क कुछ और होगा, नॉट फॉर प्रॉफिट है तो बेंचमार्क कुछ और होगा। Item focused by user, benchmark depend करता है आइटम यूजर कौन सी आइटम पे फोकस करता है। ज्यादातर यूजर, और एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आए तो आपने यही केस समझना है कि ज्यादातर यूजर प्रॉफिट पे फोकस कर रहे होते हैं, ज्यादातर एंटिटीज प्रॉफिट ओरिएंटेड एंटिटीज होती हैं, तो उनका बेंचमार्क भी क्या होता है? प्रॉफिट। लेकिन हमने मटेरियलिटी को डिसाइड करते हुए यूजर्स को भी सामने रखना है, यूजर कौन सी आइटम पे फोकस कर रहे हैं, क्योंकि डेफिनेशन में पढ़ा था economic decision of users. Bank के यूजर मुझे बताइए, आपको कभी फोन आया जून के एंड पे या दिसंबर के एंड पे, सर जी जरा अकाउंट में कहीं से इधर उधर से पैसे तो डाल लें, हैं? या अगर आपके अकाउंट में पैसे हो ना तो ब्रांच मैनेजर फोन करके कहता है सर जी अभी ना निकलवाएं जरा, ये ना ये दिसंबर एंड गुजरने दें, जून एंड गुजर। क्यों? उन्हें पता है हमारी परफॉर्मेंस टोटल डिपॉजिट की बेस पे वैल्यूएट होती है। तो अगर बैंक है या इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके लिए हो सकता है हमने टोटल एसेट्स को बेंचमार्क बनाया हो। फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर, अगर एक ऑर्गेनाइजेशन फाइनेंस्ड बाय इक्विटी है उसका तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स बेंचमार्क मुनासिब है, लेकिन अगर फाइनेंस बाय डेट है उस पर फिर प्रॉफिट तो नहीं होगा, उस पर तो टोटल एसेट्स यूजर्स के लिए ज्यादा अहम होंगे ना। एक बिजनेस चल ही रहा है लोन पे, तो उसको अगर उसके डिसीजन मेकर्स कौन है? लैंडर। उन्होंने डिसीजन जो करना है, लोन देना है नहीं देना, वापस लेना है, किस बेस पे करना है? टोटल एसेट को सामने रख के। वोलेटिलिटी ऑफ बेंचमार्क, अच्छा ये ये भी एक अहम कंसेप्ट है। वोलेटिलिटी का मतलब क्या होता है? वेरिएशन, चेंज। बेंचमार्क कौन सा ज्यादा बेहतर है, जिसमें हर साल अप डाउन अप डाउन आता रहे या जो normally over the year consistent रहे? कंसिस्टेंट वाला। Less volatile is better benchmark.
ठीक है, इसीलिए नॉर्मली रेवेन्यू के, क्योंकि रेवेन्यू में फ्लक्चुएशन बाज़ औक़ात ज़्यादा होती हैं, प्रॉफिट में इतनी ज़्यादा कंपैरेटिवली, कंपैरेटिवली कह रहा हूँ, इतनी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस नहीं होती। तो ये कुछ चार पांच क्राइटेरिया हैं जिनको सामने रख के हम डिसाइड करते हैं कौन सा बेंचमार्क होगा। लेकिन एग्जाम में आपने रूल ऑफ थंब क्या रखना है कि अगर प्रॉफिट ओरिएंटेड एंटिटी है तो फाइव परसेंट ऑफ प्रॉफिट, और अगर नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है वन परसेंट ऑफ रेवेन्यू या वन परसेंट ऑफ एक्सपेंसेस। अच्छा मुझे ये बताइए, एलिमेंट्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या हो सकते हैं? प्रॉफिट बिफोर टैक्स कहाँ से उठाएंगे? प्रॉफिट कहाँ से उठाएंगे? कौन सा, कहाँ लिखा होगा प्रॉफिट? प्रॉफिट इनकम स्टेटमेंट में कौन सी, इस साल की या पिछले साल की? इस साल की, इस साल की, नॉर्मली इसी साल की फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है। लेकिन फर्ज कीजिए अगर इस साल अभी फा-, फाइनल ऑडिट शुरू नहीं, इकतीस दिसंबर आया नहीं, आपने इंटरिम ऑडिट कर रहे हैं। इंटरिम ऑडिट पता है ना क्या होता है? अभी साल खत्म नहीं हुआ, प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे हैं। अब मटीरियलिटी का कैसे डिटरमिन करेंगे?
प्रीवियस ईयर
दस महीने, दस महीनों का ऑडिट कर रहे हैं, दो महीनों का फाइनल ऑडिट करेंगे। अब मटीरियलिटी कैसे कैलकुलेट करेंगे? आपके पास दो ऑप्शन हैं।
प्रोजेक्शन
पहली ऑप्शन, बल्कि दो तीन ऑप्शन है। पहली ऑप्शन, पिछले साल की इनकम स्टेटमेंट का प्रॉफिट यूज कर ले, लेकिन नॉर्म स्टैंडर्ड इसकी इजाज़त देता है नॉर्मली ये नहीं, क्योंकि इसमें रिस्क होता है कि इस साल सिग्निफिकेंटली डिफरेंस आ जाए, लेकिन इजाज़त है। दूसरी ऑप्शन क्या है? इस साल की इंटरिम फाइनेंशियल स्टेटमेंट का प्रॉफिट यूज कर ले, लेकिन इसमें स्टैंडर्ड एक जगह पे क्लियरली लिखता है अगर आप बारह महीनों का ऑडिट कर रहे हैं ना तो आपका मटीरियलिटी लेवल बारह महीनों के प्रॉफिट पे बेस ऑन करना चाहिए। रिव्यू कर रहे हैं छह महीनों का तो मटीरियलिटी लेवल छह महीने के प्रॉफिट की फिगर की पे कैलकुलेट होगा। तो मुझे बताइए, इंटरिम फाइनेंशियल स्टेटमेंट है दस महीनों की, जरा सोच के बताइएगा, इंटरिम फाइनेंशियल में दस महीनों की है, मटीरियलिटी कैलकुलेट करनी है बारह महीनों के रिजल्ट की बेस पे, तो क्या करूं? प्रोजेक्शन, जिसे हम कहते हैं एक्स्ट्रापोलेशन। तो प्रीवियस ईयर भी यूज कर सकते हैं, इस साल के इंटरिम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की प्रोजेक्शन की भी यूज कर सकते हैं, और इस साल के बजट या फॉरकास्ट को भी यूज कर सकते हैं। अगर एक्चुअल, अगर एक्चुअल बन गई है फिर तो हर चीज से जान छूट गई। वो कैसे? एक्चुअल को यूज कर रहा, वरना एक्चुअल के अलावा ये भी यूज कर सकते हैं। अच्छा एक चीज ध्यान में रखिएगा, और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एबनॉर्मल फ्लक्चुएशंस आ जाते हैं। जैसे एक ही कंपनी पिछले हर साल 30 मिलियन, 35 मिलियन, 40 मिलियन, 35 मिलियन, 40 ये प्रॉफिट आ रहा है, 30 और 40 के दरमियान में प्रॉफिट आ रहा है। कोरोना के दिनों में उसका प्रॉफिट हो गया 5 मिलियन, ठीक है। अब इसमें एक्सपेंसेस उसके उतने ही थे, इनकम कम हो गई या उसको सेल प्राइस कम करना पड़ी। नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन अगर देखें तो वो तकरीबन उतने हैं, लेकिन हालात की वजह से कुछ एक्सपेंसेस ज़्यादा हो गए या सेल प्राइस कम करना पड़ी, तो उससे प्रॉफिट कम हुआ 5 मिलियन का। बताइए आप 5 मिलियन की बेस पे मटेरियलिटी कैलकुलेट कर लेंगे या इसको नॉर्मलाइज करेंगे? नॉर्मलाइज करेंगे तो स्टैंडर्ड ये कहता है मटीरियलिटी कैलकुलेट करने के लिए आप इन, इन चीज़ों को सामने रख के बेंचमार्क सेलेक्ट करेंगे, लेकिन अगर इस साल का बेंचमार्क आपका अनयूजुअली डिस्टर्ब है ना, तो उसे आपको नॉर्मलाइज करना चाहिए, उसे आपको नॉर्मलाइज करना चाहिए। तो मैंने आपको तीन बातें बताई बेंचमार्क में। पहली चीज़, बेंचमार्क सेलेक्ट करते हुए किन चीज़ों का ध्यान रखना है, प्रैक्टिकली बता, एग्जाम में भी बता दिया कि आप एग्जाम में तो आपने सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है, प्रॉफिट ओरिएंटेड है कि नहीं, और नॉर्मली प्रॉफिट ओरिएंटेड होती है। किन चीज़ों का ध्यान रखना है। दूसरी चीज़, ये बेंचमार्क उठाना कहाँ कहाँ से है, तीन चार ऑप्शन थी, बजट फॉरकास्ट भी है, इंटरिम फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी है, प्रीवियस फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी है। और तीसरी चीज़, अगर बेंचमार्क इस साल का अनयूजुअली डिस्टर्ब हो ना, तो आपने उसको क्या करना है, नॉर्मलाइज करना है। ये प्लस माइनस एडजस्टमेंट का यही मतलब है, ठीक है, कि जहां से भी आप उठाएंगे, ड्राफ्ट हो, इंटरिम फाइनेंशियल में, प्रीवियस हो, अगर उसमें कोई एबनॉर्मल फ्लक्चुएशंस है तो आपने उसको नॉर्मलाइज करना। क्लियर? ये तो हो गया बेंचमार्क की डिस्कशन। परसेंटेज की डिस्कशन, परसेंटेज क्या होनी चाहिए? परसेंटेज डिपेंड करती है रिस्क पे और बेंचमार्क पे। रिस्क मुझे ये बताएंगे, एक्सप्लेन करें। परसेंटेज डिपेंड्स ऑन रिस्क, इसका मतलब क्या है
सर एरिया वाइज
कि अगर रिस्क ज्यादा है तो परसेंटेज कम हो जाएगी, और अगर रिस्क कम है तो फिर कह रहे हैं percentage also depend on benchmark selected.
किसी एरिया में तो वहाँ पे।
Benchmark क्या सेलेक्ट किया है, यानी अगर बेंचमार्क प्रॉफिट सेलेक्ट किया है तो परसेंटेज क्या होगी, ज्यादा, 5%। और अगर बेंचमार्क टोटल एसेट सेलेक्ट किया तो परसेंटेज क्या होगी, कम, यानी 1%। परसेंटेज की सिलेक्शन कैसे करनी है, क्लियर हो गया? ये आगे रूल ऑफ थंब बता रहा है, यानी एग्जाम प्रैक्टिकली एग्जाम क्वेश्चन में आ, सम प्रैक्टिकली भी नॉर्मली हम यही करते हैं, लेकिन खास तौर पे एग्जाम क्वेश्चन में मटीरियलिटी कैसे डिटरमिन करेंगे?
Five percent of profit before tax या वन परसेंट ऑफ, ये क्या है? इसको स्टैंडर्ड क्या नाम देता है? बेंचमार्क। इसको क्या नाम देता है? परसेंटेज। ये क्या है? बेंचमार्क। ये क्या है? लेकिन स्टैंडर्ड कहता है ये आपकी जजमेंट है, ये परसेंटेज कम ज्यादा भी हो सकती है, आपकी जजमेंट है। नॉर्मली प्रॉफिट का फाइव परसेंट लेते हैं हम, लेकिन प्रैक्टिकली अगर आप समझते हैं फाइव में सिक्स होना चाहिए, फोर परसेंट होना चाहिए, उसकी भी इजाजत है। क्लियर? कैसे कैलकुलेशन होती है मटीरियलिटी की, क्लियर हो गया? और ख़ास तौर पे मटीरियलिटी की टर्म्स क्लियर हो गई आपको? Materiality for financial statement as whole पता चल रहा है किस किसको कह रहा हूँ? Materiality for particular class of transaction account balance disclosure पता चल रहा है किसको कह रहा हूँ? Performance materiality, clearly trivial. Revision in material, क्या एक दफा मटीरियलिटी डिसाइड हो जाए रिवाइज हो सकती है? बिल्कुल हो सकती। कैसे हो सकती है? जनरल रूल, जब कोई न्यू इंफॉर्मेशन आपके सामने आ जाए जो अगर पहले पता होती तो मटीरियलिटी रिवाइज हो, तो आप मटीरियलिटी को रिवाइज कर लें। जब कभी न्यू इंफॉर्मेशन हमारे सामने आ जाए, न्यू इंफॉर्मेशन हमारे सामने आ जाए, मटीरियलिटी को रिवाइज कर सकते हैं। हैं? इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन नहीं, नहीं इन्फ्लेशन नहीं, इंफॉर्मेशन है। अच्छा, न्यू इंफॉर्मेशन वो सर मैं, मैं मैनुअली लिख के इनको दिया ना, तो मेरी राइटिंग अभी भी उन्होंने जितना लिख लिया उनकी हिम्मत है, क्योंकि वो आदी हो गया मेरी राइटिंग पढ़ पढ़ के। अच्छा, न्यू इंफॉर्मेशन, अगर न्यू इंफॉर्मेशन सामने आ जाए, जैसे आपको शुरू में उन्होंने बताया नहीं हम तो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हैं, तो मटेरियलिटी कैसे कैलकुलेट करेंगे? वन परसेंट हो रहा है। आपने दो चार वाउचर चेक किया, आपने कहा ये तो दबा के प्रॉफिट कमा रहे हैं सरप्लस में, तो अंडरस्टैंडिंग चेंज हो गई। बताइए मटीरियलिटी वही रहने दे one percent of total revenue के, उसकी बेसिस चेंज कर लें, मटीरियलिटी रिवाइज हो जानी चाहिए ना। दस महीनों के रिजल्ट में पता चला कि प्रॉफिट जो है ना, दस महीनों के रिजल्ट की बेस पे आपने अंदाज़ा लगाया कि हर महीने एक मिलियन का प्रॉफिट है तो टोटल बारह मिलियन का प्रॉफिट आएगा, उसकी बेस पे मटीरियलिटी कैलकुलेट कर ली। अगले दो महीनों में कोई एबनॉर्मल फ्लक्चुएशंस आई, कोई बिजनेस कॉम्बिनेशन हो गया, कोई बड़ा ऑर्डर आ गया, जिसकी वजह से ये बढ़ के साल ख़त्म हुआ तो अठारह मिलियन का प्रॉफिट था।
भाई अब नॉर्मल फ्लक्चुएशन आ गई ना, बताइए मटेरियलिटी पुराने वाली रहने दे के रिवाइज कर लेनी चाहिए। तो न्यू इन्फॉर्मेशन जब भी आपके पास आएगी जो आपके ओरिजिनल डिसीजन को इफेक्ट कर रही हो, मटेरियलिटी चेंज हो जाएगी, रिवाइज हो जाएगी।
किसी एरिया में रिलेटेड पार्टी आइडेंटिफाई हो इंफॉर्मेशन में रिस्क भी आ जाएंगे और
ठीक जी, हाँ, किसी भी वजह से आ सकता है, बिल्कुल। ये रूल मैंने आपको बताया, आगे स्टैंडर्ड ने दो तीन एग्जाम्पल डिस्कस किए, ये भी एग्जाम्पल डिस्कस की है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आप आखिरी दो महीनों में डिसाइड कर इंटरनल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बेस पे मटेरियलिटी लेवल कैलकुलेट करते हैं, बाद में आपको पता चलता है कि आपने आखिरी दो महीनों में अपने बिजनेस का एक बहुत बड़ा साइज बेच दिया है, significant disposal of fix assets. तो उसका मतलब है इस इवेंट का आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे सिग्निफिकेंट इंपैक्ट आएगा, आपके एलिमेंट्स में चेंज आएगा, एसेट्स प्रॉफिट्स वगैरह में। मटेरियलिटी को भी रिवाइज करने की जरूरत है, ठीक है, क्योंकि हमने मटेरियलिटी असल में फाइनल मटेरियलिटी वो होगी जो फाइनल एक्चुअल प्रॉफिट की बेस पे है। तो अगर मटेरियलिटी आपने इंटरम प्रॉफिट की बेस पे कैलकुलेट की, एक्चुअल सिग्निफिकेंटली डिफरेंट है, तो अब आपको रिवाइज करनी चाहिए मटेरियलिटी, ठीक है। इसमें आपको एक बात बता दूं, मटेरियलिटी जब रिवाइज करते हैं ना तो सम टाइम मटेरियलिटी अपवर्ड रिवाइज होती है, सम टाइम डाउनवर्ड। हम एक केस में कुछ नहीं करते, एक केस में करते हैं। बता सकते हैं किस केस में हम अपना डिसीजन सेम रहने देते हैं? हाँ? जब अपवर्ड हो। जब मटेरियलिटी अपवर्ड होगी तो रिस्क क्या होगा? कम। तो प्रोसीजर क्या परफॉर्म करना है? कम। लेकिन हम कहते हैं चलो यार पहले जो प्रोसीजर परफॉर्म कर लिए वहां जाने दो, जो प्रोसीजर परफॉर्म कर लिया उनको तो कांटा नहीं ना मारेंगे। लेकिन अगर मटीरियलिटी लेवल रिड्यूस हो रहा हो, ये ज्यादा मसला है, इसको हम लाजमी काउंट फॉर करते हैं, तो रिस्क क्या होगा? हाई हो जाएगा। इसका मतलब है अब आपने अपना परफॉर्मेंस मटीरियलिटी को भी रिवाइज करना है और अपने प्रोसीजर को भी रिवाइज करना है, बढ़ाना है। यही है इफेक्ट ऑन ऑडिट कि जब मटीरियलिटी रिवाइज होगी हमारा परफॉर्मेंस मटीरियलिटी भी बढ़ेगा और ऑडिट प्रोसीजर भी रिवाइज होंगे। और नॉर्मली ऑडिट प्रोसीजर रिवाइज होके क्या होते हैं? कम के ज्यादा? ज्यादा, क्योंकि अगर मटीरियलिटी लेवल ज्यादा है ना तो फिर हम अपने प्रोसीजर्स को नॉर्मली नहीं हिलाते, हालांकि असूली तौर पे वो कम हो जाने चाहिए, लेकिन हम कहते हैं यार काम कर तो चुके हैं, तो ऑलरेडी किए हुए काम को फाड़ के फेंक देना ये मुनासिब नहीं है। लेकिन अगर मटीरियलिटी लेवल रिड्यूस हो, रिवाइज हो के कम हो रहा है, तो फिर हमने अपने प्रोसीजर को लाजमी चेंज करना है, यानी बढ़ाना है।
अच्छा, यहाँ पे परफॉर्मेंस की।
में बात की, ओवरऑल नहीं बात की।
नहीं, ओवरऑल यहाँ पे ये ओवरऑल चेंज हो रही है। इस ओवरऑल चेंज की वजह से ये जो मटीरियलिटी रिवाइज हो रही है ना, ये ओवरऑल मटीरियलिटी रिवाइज, इस ओवरऑल मटीरियलिटी रिवाइज होने की वजह से परफॉर्मेंस मटीरियलिटी भी तो रिवाइज होगी, क्योंकि वो इसी का तो हिस्सा है, इसी का तो छोटा बच्चा है। ओ, जो परफॉर्मेंस मटेरियल ओवरऑल मटीरियलिटी से ही निकला है ना भाई। क्लियर हो गई है? डॉक्यूमेंट क्या क्या करेंगे भाई? जितनी भी मटीरियलिटी है सारी डॉक्यूमेंट कर लो, सिंपल। कौन कौन सी कर लो, और कौन सी कर लो, और कौन सी कर लो, और कौन सी कर लो। अच्छा मजे की बात बताऊं, क्लियरली ट्रिवियल भी करनी है। अब बताएं, अब कहें सर वो तो नहीं लिखा हुआ, बोल बोल ना, नहीं तो जरा सोचे फिर मैंने क्यों कहा, सोच के बता भाई।
डॉक्यूमेंटेशन में नहीं लिखा हुआ।
निकाले वो, वो बैग में निकाले, सौ का नोट निकाले, सौ का नोट। मैं कह रहा हूं क्लियरली ट्रिवियल डॉक्यूमेंट करना लाजमी है, यहां पे नहीं लिखा हुआ तो मैं क्यों कह रहा हूं?
ताकि जब ताकि जब ऑडिट प्रोसीजर्स कर रहे हो तो हम उस उस वैल्यूज को इग्नोर कर दें जो उससे नीचे
क्योंकि आइडेंटिफाई करते हुए हम इसको इग्नोर करते हैं जो क्लियरली ट्रिवियल से नीचे हों। बात ठीक है, लेकिन फिर भी वो ऑप्शनल होनी चाहिए, रिक्वायर्ड थोड़ी होनी चाहिए।
रिवीजन से वो चेंज
सब्सिक्वेंटली
रिवीजन से वो नहीं, सब्सिक्वेंटली नहीं,
सर अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से।
नहीं,
रिक्वायर्ड बाय
नहीं, रिक्वायर्ड बाय क्यों?
आई से
कौन सा I S है वो हमें तीर चला रहा है? नहीं, हार गए। ओ भाईजान थोड़ा सा कल लगा लेते हैं ना, पता चलता, क्योंकि रिक्वायर्ड बाय ISA 320 तो नहीं है, लेकिन रिक्वायर्ड बाय ISA 450 होगी। भाई अगर मैं रिक्वायर्ड कह रहा हूँ, मैं खुद अपनी मर्जी से थोड़ी कह रहा हूँ, तो सर कोई ना कोई स्टैंडर्ड, आधा पॉइंट पहुंच गए थे, कोई ना कोई स्टैंडर्ड कर, लेकिन कौन सा स्टैंडर्ड, थोड़ी अक्ल लगाते, कौन सा स्टैंडर्ड 450, तो सारी और अगर कोई रिवीजन होगी वह भी बताना।
चले एरर तो जाने
ना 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 आधा नहीं, नहीं ये आसान सवाल था, इस पे नहीं मिलना। भाई ये क्लियर हो गया। अभी आज के लेक्चर में क्विक रिवीजन मुझे बताइए, हमने ISA 320 में सबसे पहले क्या देखा? डेफिनेशन। डेफिनेशन में सबसे अहम चीज़ क्या थी कि डेफिन ये मटीरियलिटी इंडिविजुअल बेसिस पे भी देखनी है, एग्रीगेट भी, और साइज की बेस पे भी देखनी है और नेचर की बेस पे भी देखनी है। इसके बाद हमने देखा मटीरियलिटी को क्यों डिटरमिन करते हैं, किस किस जगह पे यूज करते हैं। तीन जगह पे, प्लानिंग में, परफॉर्मेंस में और in value overall effects. ISA 320 कौन सी वाली दो चीजें डिस्कस करता है? पहली और दूसरे। तीसरी वाली कौन से स्टैंडर्ड यूज करेगा, डिस्कस करेगा? 450। अगले स्टैंडर्ड इसी तरफ हम आ रहे हैं। फिर उसके बाद टाइप्स, ये टाइप्स उसने क्लियरली कंसेप्ट कहीं नहीं बताया, ये मैं आपको एडिशनल कंसेप्ट दे रहा हूँ इकट्ठा करके एक ही जगह पे कि कितनी तरह की है ये। हमने इसको क्लासीफाई किया है सिग्निफिकेंस के लिहाज से, कितनी, एक ओवरऑल मटेरियलिटी, क्वालिटेटिव परफॉर्मेंस और मटेरियलिटी और क्लियरली ट्रिवियल। ठीक है, इसमें से ये जो परफॉर्मेंस मटेरियलिटी है ना, ये एरिया टू एरिया वेरी करती है। ठीक है, वैसे क्वालिटेटिव भी डिफरेंट एरियाज में हो सकता है। डिटरमिन कैसे किया जाता है मटेरियलिटी को? बेंचमार्क मल्टीप्लाइड बाय परसेंटेज। और बेंचमार्क को सेलेक्ट करते हुए किन चीज़ों का ध्यान रखते हैं? एलिमेंट और कोई फाइनेंशियल में एक एलिमेंट होना चाहिए। हमने देखना है हमारा क्लाइंट प्रॉफिट ओरिएंटेड है, not for profit. इस क्लाइंट के यूजर्स किसको फोकस करते हैं, डेट फाइनेंस है, इक्विटी फाइनेंस है, और, अ, वेरिएशन तो नहीं आ रही बहुत ज़्यादा बेंचमार्क में। अगर बेंचमार्क में बहुत ज़्यादा वेरिएशन आ रही है तो उसे क्या करते हैं? नॉर्मलाइज करते हैं, शाबाश, एडजस्टमेंट करते हैं उसकी। परसेंटेज किससे डिपेंड करती है? रिस्क पे, बेंचमार्क पे। रिस्क ज़्यादा तो मटेरियलिटी भी शाबाश कम। और बेंचमार्क जाहिर है टोटल रेवेन्यू तो 1%, प्रॉफिट, प्रॉफिट बिफोर टैक्स है तो 5%। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी यूज कर सकते हैं, लेकिन स्टैंडर्ड रिकमेंड करता है profit before tax. New information revision कब हो सकते हैं? जब न्यू इन्फॉर्मेशन आएगी और जब ओवरऑल मटेरियलिटी चेंज होगी तो परफॉर्मेंस मटेरियलिटी और प्रोसीजर भी रिवाइज हो सकते हैं, हो सकते हैं। वो ये नहीं कहता लाजमी होंगे, क्योंकि अगर मटेरियलिटी रिवाइज होके अपवर्ड चली जाए ना तो फिर हम इनको नहीं छेड़ते, इनको नहीं छेड़ते ना। मटेरियलिटी अगर ज़्यादा हो गई है, क्योंकि इसका मतलब है अब हमने रिस्क कम है और प्रोसीजर कम परफॉर्म करने थे इनको नहीं। लेकिन अगर मट-, ओवरऑल मटेरियलिटी रिड्यूस हो जाए तो फिर हमें इनको चेंज करना पड़ता है, प्रोसीजर बढ़ाना पड़ता है। डॉक्यूमेंट क्या करना है? ओवरऑल क्वालिटेटिव परफॉर्मेंस और इनमें कोई भी अगर रिवीजन हुई है, और क्लियरली ट्रिवियल को डॉक्यूमेंट करना है कि नहीं करना? करना है, शाबाश। चलिए, ये था ISA 320। यहाँ तक मैंने, आ, नोट्स भी आपको दे दिए हैं और इस स्टैंडर्ड को हाईलाइट करके हाईलाइटेड स्टैंडर्ड भी आपके पोर्टल पे अपडेटेड है, अपलोड कर दिया हुआ है। आप स्टैंडर्ड पढ़ना चाहें वहाँ से पढ़ सकते हैं, और लेकिन पहले आपने नोट्स को रीड करना है, फिर स्टैंडर्ड पे जाना है ताकि अंडरस्टैंडिंग आपकी बेहतर हो। अ, लेक्चर का ये हिस्सा यहाँ पे हम ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफिज़।